पहला है संदेश वहन के आधुनिक साधनों के लाभ हानि विषय पर अस्सी से सौ शब्दों तक निबंध लिखिए। चलिए निबंध लिखती हूँ मैं। ओके तो आंसर लिखेंगे। एक समय था जब संदेश वहन के साधन बहुत सीमित थे। संदेश वहन का सर्वसुलभ और लोकप्रिय साधन पत्र हुआ करता था। तार और टेलीफोन भी संदेश वहन के सा, साधन तर थे। तार का संकट काल के समय उपयोग किया जाता था और टेलीफोन सबके लिए उपलब्ध नहीं था। आज ज़माना बदल गया है और संदेश वाहन के को के एक से बढ़कर एक साधन उपलब्ध हैं। आप देश के किसी भी कोने में बैठे हों, क्षण भर में मोबाइल फ़ोन पर अपना मनचाहा नंबर डायल करके सामने वाले से बात कर सकते हैं। अपने मोबाइल फ़ोन पर सामने वाले को सामने सामने बात करते हुए देख सकते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में अलग अलग जगहों पर बैठकर, पर बैठे लोगों से अपने घरों में बैठकर सामने सामने लोग बात कर लेते हैं। व्हाट्सएप पर अपने मित्र डॉक्यूमेंट स्कैन करके क्षण भर में सामने वाले तक पहुँचा सकते हैं। S M S, Facebook, Twitter से मन चाहा संदेश भेजा जा सकता है। एंड ईमेल से पत्र के रूप में लिखित समाचार भेज सकते हैं, जिसे प्रमाण के स्वरूप में रखा जा सकता है। संदेश वहन के आधुनिक साधनों के कारण आज कारण जनता को जहाँ इस तरह की सुविधाएँ उपलब्ध है, वहीं लोगों को इससे अनेक परेशानियाँ भी हो रही हैं। आप इन साधनों के कारण सबसे जुड़े हुए हैं। लोगों को इनसे अनेक तरह तरह के लोग इसका फ़ायदा उठाकर अपने आवश्यक एसएमएस के द्वारा तंग कर सकते हैं, आपको ठगने की कोशिश कर सकते हैं। एसएमएस के द्वारा झूठी बातें और अफवाह भी फैलाई जा सकती है। मोबाइल फ़ोन से अधिकतर लोग चिपके रहते हैं और अपना समय बर्बाद करते रहते हैं। इस तरह आधुनिक संदेश वहन के साधनों से जहाँ अनेक प्रकार के लाभ हैं, वहीं उनसे कुछ नुकसान भी हैं, पर इससे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आधि आधुनिक संदेश वाहन साधनों की कमियाँ भी धीरे धीरे दूर हो जाएगी, ऐसे उम्मीद में हमें रखनी चाहिए, ऐसे उम्मीद हमें रखनी चाहिए।